हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने वाली हूँ आलू टिक्की चाट। यह आलू की टिक्कियाँ बहुत ही कुरकुरी बनती हैं, बिल्कुल बाज़ार जैसी। इस आलू टिक्की चाट को आप कम खर्च में ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले उबले हुए आलू ले लेंगे। आलू पूरी तरीके से ठंडे होने चाहिए। आलू उबालने के बाद जब ये ठंडे हो जाए तो इसे दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख दें। ऐसा करने से जो आलू है उनका मॉइस्चर बहुत कम हो जाएगा और जो टिक्कियाँ हैं वो बहुत ही कुरकुरी बनेंगी। अब इन आलूओं को घिस लेना है। घिसने से क्या होता है, जो आलू के पीसेस हैं वो सारे बराबर रहते हैं, कोई भी पीस बड़ा छोटा नहीं रहता है। इस आलू की टिक्की में सिर्फ हम दो चीज़ें ऐड करेंगे जिसकी वजह से ये बहुत ही कुरकुरी बनेंगी। आलूओं को घिस लेने के बाद इसमें स्वाद अनुसार या तीन चम्मच नमक ऐड करेंगे। इसके बाद इसमें आधा कप अरारोट ऐड करेंगे। ये जो अरारोट होता है इसका टेक्सचर बिल्कुल कॉर्नफ्लोर जैसा होता है, तो अगर आपके पास अरारोट ना हो तो आप इसकी जगह कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अभी भी ये आलू का मिक्सचर है ये थोड़ा गीला है, इसलिए मैं इसमें एक चौथाई कप अरारोट और ऐड कर रही हूँ। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको फिर भी लगे कि आपका जो आलू है वो हल्का गीला है तो आप थोड़ा-थोड़ा अरारोट ऐड करते जाएं। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। आप देख सकते हैं जो हमारा आलू का मिक्सचर है वो बिल्कुल आटे की तरह अच्छे से बाइंड हो गया है। अब इस आलू के मिक्सचर से छोटे-छोटे बॉल बना लेंगे। आपको टिक्की छोटी या बड़ी जैसी बनानी हो आप उस हिसाब से बॉल का साइज़ रखें। टिक्कियाँ बनाने से पहले हम सारे बॉल बनाकर रेडी कर लेंगे। टिक्कियों के सारे बॉल्स बिल्कुल रेडी हैं। अब बाकी चीज़ की प्रिपरेशन कर लेते हैं। हरी चटनी बना लेते हैं। एक ग्राइंडर जार में आधा कप धनिया की पत्ती ले लेंगे। इसमें एक इंच अदरक डाल देंगे, चार हरी मिर्च डाल देंगे, एक चम्मच या स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और अब इन सारी चीज़ों को बिना पानी का इस्तेमाल किए बारीक पीस लेंगे। इसके बाद इसमें दो टेबलस्पून दही ऐड करेंगे और फिर से इसे पीस लेंगे और इसी के साथ हरी चटनी बिल्कुल रेडी है। इसे एक बोल में निकाल लेंगे। इस चटनी का कलर बहुत बढ़िया आता है और ये खाने में बहुत अच्छी लगती है। नेक्स्ट अब छोला बना लेते हैं। कुकर में एक कप सफ़ेद मटर डाल देंगे। सफ़ेद मटर को छः से आठ घंटे के लिए भिगो कर रख दें, ये अच्छे से फूल जाएगी। अब इसमें पानी ऐड करेंगे। इसके बाद इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। अब इस पर ढक्कन लगा देंगे और तीन सीटी आने तक इसे पका लेंगे। ये देखिए मटर अच्छे से पक गया और इसमें बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं है। हमें सफ़ेद मटर बिल्कुल ऐसे ही चाहिए। इसके बाद एक पैन में थोड़ा सा ऑयल ले लेंगे। ऑयल गर्म हो जाने के बाद इसमें एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे। दो बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे। इस प्याज को तीन से चार मिनट के लिए लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। बस ये जो प्याज है वो थोड़े ट्रांसपेरेंट हो जाए, इन्हें इतना ही पकाना है।
अब इसमें एक चम्मच घिसा हुआ अदरक लहसुन डाल देंगे। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो सिर्फ़ अदरक का इस्तेमाल करें। साथ ही में दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। अब इन सभी को एक मिनट के लिए लगा चलाते हुए पका लेंगे। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर। अब इन सारे मसालों को प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को लो कर दीजिएगा, नहीं तो जो मसाले हैं वो जल सकते हैं। सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें जो हमने सफ़ेद मटर उबाला था उसे ऐड कर देंगे और इसे बाकी चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये सफ़ेद मटर पानी को सोखता है तो जब इसे थोड़े के लिए छोड़ देते हैं तो ये और ड्राई हो जाता है। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच अमचूर पाउडर ऐड करेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सफ़ेद मटर का छोला बनाने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, ये बहुत आसानी से कम समय में बन जाता है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। अब इसे बस एक मिनट के लिए और पका लेंगे और लास्ट में इसमें थोड़ी सी धनिया पत्ती ऐड करेंगे। और इसी के साथ जो हमारा सफ़ेद मटर का छोला है वो बिल्कुल रेडी है, गैस को बंद कर देना है। नेक्स्ट अब आलू की टिक्की बना लेते हैं। बाज़ार में टिक्कियों को लोहे के बड़े तवे बनाते हैं, इसलिए मैं भी लोहे के तवे का इस्तेमाल कर रही हूँ। तवे पर ऑयल डालने के बाद इसे हल्का गर्म होने देंगे। जब ऑयल हल्का गर्म हो जाए तब एक आलू का बॉल ले लेंगे और हाथों पर प्रेस करते हुए इसे टिक्की की शेप दे देंगे। इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करिएगा, ना तो बहुत ज़्यादा मोटा रखिएगा। इसे मीडियम साइज़ रखेंगे तो ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। अब इसे तवे पर रख देंगे। अब इसे लो फ्लेम पर धीरे धीरे पकने देंगे। स्टार्टिंग में हो सकता है जो टिक्कियाँ हैं वो तवे पर हल्की चिपके, पर बाद में धीरे धीरे ये तवे को बहुत आराम से छोड़ देंगी। टिक्कियों को नीचे साइड से हल्का पकने देंगे। जब टिक्की नीचे साइड से हल्की पक जाए तब इसे पलट लेंगे। ध्यान से पलटिएगा, ये गरम गरम ऑयल की छींटें आपके ऊपर ना आए। अब तवे पर दो टिक्कियाँ और रख देंगे और इन्हें भी धीरे धीरे सिकने देंगे। ये देखिए टिक्कियों में बहुत ही बढ़िया कलर आया है। यह बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट होती हैं। ये देखिए हमारी टिक्की अच्छे से पक गई है दोनों साइड से। अब इसे तवे से उतार लेंगे और बाकी की टिक्कियों को थोड़ा सा और लाल करेंगे। अब इस गर्मा गर्म टिक्की की फटाफट से प्लेटिंग कर लेते हैं। एक सजेशन दूँगी, अगर आप टिक्कियों को तुरंत सर्व करने वाले हैं तो टिक्कियों को अच्छे से लाल करें। अगर आप इन्हें बाद में सर्व करने वाले हैं तो टिक्कियों को कम लाल करें और इस तरीके से इन्हें तवे के साइड में रख दें और बाकी टिक्कियों को सेकते जाएं। ऐसा करने से जो टिक्कियाँ हैं वो गर्म रहेंगी और कुरकुरी भी रहेंगी। दूसरी चीज़ आप ये कर सकती हैं कि साइड टिक्कियाँ बनाकर रेडी कर लें और इन्हें सर्व करने से पहले फिर से गर्म कर लें और फिर सर्व करें। अब टिक्की चाट बनाने के लिए एक प्लेट पर ऐसे एक टिक्की रख देंगे और इसे इस तरीके से हल्का प्रेस कर देंगे।
इसके बाद जो हमने छोला बनाया था, वो इस पर डाल देंगे। इसके बाद इसके ऊपर दो चम्मच मीठी गाढ़ी दही ऐड करेंगे। दही में थोड़ी सी चीनी मिक्स कर लीजिएगा। इसके ऊपर थोड़ी सी हरी चटनी डाल देंगे और दो चम्मच इमली की मीठी चटनी डाल देंगे। इसके बाद इसके ऊपर मूली के लच्छे रख देंगे। इसके बाद इसके ऊपर थोड़े से नमक पारे क्रश करके डाल देंगे, यह बिल्कुल ऑप्शनल है। इसके ऊपर बारीक वाला सेव रख देंगे और इसी के साथ हमारी आलू टिक्की चाट बिल्कुल रेडी है। आप इस टिक्की चाट को बिना छोले के बना सकते हैं। एक टिक्की ले लेंगे, इसके ऊपर मीठी दही डाल देंगे, हरी चटनी डाल देंगे और थोड़ी सी या दो चम्मच मीठी इमली की चटनी डाल देंगे। थोड़े से मूली के लच्छे रख देंगे, थोड़ा सा नमक पारा और नायलॉन सेव रख देंगे और इसी के साथ आलू टिक्की चाट बिल्कुल रेडी है। आप दो तरीके से टिक्की चाट को सर्व कर सकते हैं। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।